देखिए 2017 में ब्राह्मणों ने बम्पर वोट किया था, उनको बदले में बम्पर इनकाउंटर मिले हैं। ब्राह्मणों को जितना टारगेट किया गया इस सरकार में, या ब्राह्मणों के साथ साथ सर्व समाज को टारगेट किया गया कहीं ना कहीं। तमाम जो लोग हक के लिए आवाज़ उठाने का काम किए, उनकी आवाज़ को दबाने का काम किया गया। और इस पूरे प्रदेश का ब्राह्मण समाज, क्या सर्व समाज, छत्तीसों बिरादरी ये मन बना चुकी है कि हम लोग समाजवादी पार्टी की सरकार बनाएंगे और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाने का काम करेंगे। इस बार कहीं कोई आ जाए, पूरे जनपद, पूरे प्रदेश की जनता ये मन बना चुकी है कि हम लोग समाजवादी पार्टी की सरकार बनाएंगे। संगीता बलवंत पिछले अपने पाँच साल के कार्यकाल में साढ़े तीन साल ये कहती रही कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो ये कहती रही कि हम, उनके लोग कहते रहे कि मिर्जापुर से लड़ेंगी तो भदोही जा रही हैं, उनको भी एहसास था। अब अगर वो यहाँ से चुनाव लड़ रही हैं तो यहाँ की जनता कोई भी आ जाए, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के चेहरे पर समाजवादी पार्टी इस बार चुनाव लड़ने जा रही है और हर प्रत्याशी माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी समझ के तमाम हम समाजवादी साथी उसको चुनाव जिताने का काम करेंगे और समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने का काम करेंगे। कोई भी चुनाव लड़े, सबकी जमानत जब्त होना तय है।
गाजीपुर से सर मैं जानना चाहूँगा कितने सीटें आप लोग ला रहे हैं?
गाजीपुर इस बार इतिहास रचने जा रहा है। गाजीपुर इस बार इस जनपद की सातों सीट समाजवादी पार्टी की झोली में डालने का काम करेगा।
क्या विकास हुआ इस बार, सपा क्या करेगी?
देखिए, समाजवादी पार्टी ने पहले भी विकास किया है, जग जाहिर है कि सर्व पूरे प्रदेश में चारों कोने में, चाहे वो मेट्रो रही हो, स्टेडियम रहा हो, नौजवानों के उत्साह को बढ़ाने के लिए लैपटॉप रहा हो, कन्या विद्याधन रहा हो, तमाम ऐसी समाजवादी पार्टी की योजनाएं हैं जो सर्व समाज को जो है लाभ पहुंचाने का काम करती थी। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की सरकार बनते ही वो सारी योजनाएं पुनः समाज को मिलना शुरू हो जाएंगी और एक सर्व समाज को इस बार लेके चलने का काम किया जाएगा समाजवादी पार्टी द्वारा।
हर रोज़ बच्चे अनशन कर रहे हैं, अभी बहुत सारे भर्तियां भी लीक हो रही हैं। हाँ, भाजपा कहते हैं कि नहीं यार ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं, हमने काम अच्छा किया और जनता वोट करेगी।
इन्होंने इस देश को बेचने का काम किया है। नौजवानों को रोजगार मिला होता तो नौजवान आज सड़कों पर नहीं होता। नौजवानों के साथ इस प्रदेश की सरकार ने जो सौतेला व्यवहार किया है, उसका जवाब नौजवान सात चरणों में इनको देगा और सात चरणों में इनकी जड़ें उखाड़ फेंकेगा। इस पूरे प्रदेश का नौजवान ये मन बना चुका है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को एक तरफा हर विधानसभा की सीट हराना है, क्योंकि नौजवानों के ऊपर जिस तरीके से अभी आपने कल परसों वीडियो वायरल हो रही थी, आपने देखा होगा कि किस तरीके से नौजवानों का शोषण हो रहा है। वो वो नौजवान गिड़गिड़ा रहा है वीडियो में और कह रहा है कि साहब, हमने एक ढेला आज तक किसी को नहीं मारा, आप हमको छोड़ दीजिए। वो किसी सामान्य परिवार का बच्चा वहां जाके पढ़ाई करने का काम करता था और उसको हॉस्टल से रूम से निकाल निकाल के पुलिस ने ऐसे मारा जैसे कि वो कहीं पाकिस्तान और अन्य देश से आके यहाँ रह रहा हो, आतंकवादी हो। नहीं, इन सरकार को पता था कि ये शिक्षक हैं और वो ना तो कोई नेता था समाजवादी पार्टी का और न तो कोई कार्यकर्ता था समाजवादी पार्टी का, मगर भारतीय जनता पार्टी ने समाज में हमेशा नफरत फैलाने का काम किया है। हर चुनाव को ये हिंदू मुसलमान बनाने का काम करते हैं, मंदिर मस्जिद में जनता को बांटने का काम करते हैं। मैं तो इस प्रदेश की जनता का धन्यवाद करता हूं कि इस बार इस बार का चुनाव इस प्रदेश की जनता इतने शांति ढंग से लड़ रही है कि पूरे प्रदेश में अभी तक भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुस्लिम नहीं कर पाई। भारतीय जनता पार्टी छत्तीसों बिरादरी में किसी बिरादरी का अच्छा नहीं करने वाली। आप छत्तीसों बिरादरी में जाके पता कर लीजिए पूरे प्रदेश के भैया कि किसी का वो अच्छा करने वाली है, किसी का अच्छा नहीं करने वाली है। उसको वोट बैंक साधना है। नहीं कुछ स्कीम मिली तो ये स्कीम दे दिया कि ये चलो पाँच साल तीन महीना चुनाव रह गया है, पाँच पाँच किलो राशन बांट दो, नमक बांट दो। आपने वो नमक का थैला देखा, उसमें क्या केमिकल मिला के ये प्रदेश की जनता को मारना चाहते हैं, लोकतंत्र की व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं। ये भारतीय जनता पार्टी के लोग को लोकतंत्र पे विश्वास नहीं है, इनका जो खुद का फंडामेंटल है उसके तरीके से ये काम करना चाहते हैं, शासन करना चाहते हैं ये देश पर। उसके लिए इनको कुछ भी करना पड़े ये करने के लिए तैयार हो जाएंगे। एक बात बताइए, हमारे घर में, आपके घर में, हमारे गांव में, आपके गांव में या मेरी विधानसभा में, आप मेरी विधानसभा का बात करें, महादेव का मंदिर का सुंदरीकरण दो लाख रुपए की लागत से मैंने स्वयं कराया। हमारे यहाँ नारी पचदौरा ग्राम सभा की बात करें, खड़सरी महाराज की मंदिर मैंने इक्यावन हज़ार रुपये का सहयोग वहाँ दिया। हमारे यहाँ दुर्गा पूजा पूजा होती है, वहाँ मैंने इक्यावन हज़ार रुपये का सहयोग किया। मैं मेरे यहाँ नौजवान फील्ड पर दौड़ने का काम करता है, वहाँ मैंने हैंडपम्प लगवाया। राधे कृष्ण का मंदिर मैंने बनवाया है, आप जाके देखिए कितना सुंदर मंदिर है। वहाँ मुझे लग रहा है कि करीब एक लाख रुपए की टाइल्स वगैरह लगा के उस मंदिर का सुंदरीकरण कराया। हमसे ज़्यादा आस्था किसकी है?
हम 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 हिंदू हैं, हम अपने देवी देवता को कब नहीं चाहेंगे, मगर हमने कभी राजनीति नहीं की,
भाजपा तो जय श्री राम कर
हमने कभी राजनीति नहीं की। ईश्वर को कौन नहीं मानता? सर्व समाज ईश्वर को पूजता है, मगर ईश्वर के नाम पर राजनीति अगर कोई करता है तो आप बताइए कौन करता है? भारतीय जनता पार्टी। ये हम, ये उत्तर प्रदेश, ये पूरे देश के भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने का काम करती है, उनके सम्मान को किस तरीके से उनको ठगने का काम करती है। नहीं तो पूरा पूरा सर्व समाज जो है कि जो हिंदू समाज है हमारा, सर्व समाज देवी देवता को मानता है। सबके गांव में मंदिर हैं, सब अपने मंदिर में पूजा पाठ करते हैं। अब हमारे यहाँ तो ऐसा रीति रिवाज है कि हम लोग अगर कोई मंदिर बनवा रहे हैं, उसमें हम लोग आपस में चंदा लगा लेते हैं हमारे गांव के लोग कि चलिए भैया जो जैसा है वैसे चंदा दे देगा और यहाँ पे एक मंदिर बन रहा है। अभी की बात है, मैं आपको बताऊँ, दो चार महीना पहले की बात होगी, हमारे यहाँ हमारे ग्राम सभा के लोग आए कुछ कि भैया यहाँ पर बजरंग बली का मंदिर हम लोग बनाना चाहते हैं और उस मंदिर में भी आप सहयोग कर दीजिए। हमने कहा देखिए भाई, एक तो मैं जाति से ब्राह्मण हूँ और फिर हिंदू धर्म में ब्राह्मण जो है सर्वोपरि होता है इन सब चीज़ों के लिए, तो तो आप अगर जो मुझसे सहयोग चाहते हैं आप बताइए। तो उन्होंने कुछ नहीं बताया, मैंने इक्कीस हज़ार रुपये का सहयोग वहाँ भी दिया कि आप इसको और भव्य ढंग से बनवाइए। तो क्या मैं इस पर राजनीति करूँ? मैं कहूँ कि नहीं, मैं मैं इतना काम करता हूँ। मेरा सदैव उद्देश्य सिर्फ एक रहा है कि मैं सर्व समाज के कल्याण के लिए क्या बेहतर कर सकता हूँ, सर्व समाज की आवाज़ बनने के लिए मैं मुझे क्या करना चाहिए, सर्व समाज में कौन दुखित है, कौन शोषित है, कौन वंचित है, उसकी लड़ाई अगर वो वाकई परेशान है तो मैं कैसे लड़ूं। आप यकीन नहीं करेंगे, मेरी ग्राम सभा में इस भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने या भारतीय जनता पार्टी की जो लुटेरी व्यवस्था है उसके तहत तमाम लोगों का बिल आ गया, किसी का पचास हज़ार, किसी का सत्तर हज़ार, किसी का अस्सी हज़ार। मैंने अपने लेवल से बात करके उसको सारी चीज़ों करा के समाधान कराने का काम किया। मैंने कभी नहीं कहा ये एक छोटा सा भी काम कर देंगे तो ये दुनिया भर का प्रोपेगेंडा खड़ा करेंगे। इन्होंने कभी बताया कि मैंने आठ सौ करोड़ रुपए में हमने अपना पार्टी कार्यालय बनाया, कई हजार करोड़ का इन्होंने मूर्ति लगा दिया, उसका आउटपुट बताइए, उसका आउटपुट क्या है? देश को, देश के नौजवानों को रोजगार देने के मामले में आप फेल हैं, जीएसटी में आप फेल हो गए, नोटबंदी में आप फेल हो गए, हर एक मामले में ये फेल हुए हैं। तो ये मंदिर मस्जिद करना चाहते थे उत्तर प्रदेश के चुनाव को, वो भी करने में ये फेल हो गए।
भाजपा ये कहती है कि आप लोग जिन्ना को मानने वाले हैं।
ऐसा कुछ नहीं है, ये खुद जिन्ना को मानते होंगे, इसलिए इनको जिन्ना बड़ा प्यारा है। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष ने क्या बयान दिया, पूरा बयान दिखाते। ये खुद चाहते हैं कि किस तरीके से ये उत्तर प्रदेश का चुनाव ये हिंदू मुस्लिम करें, जिसमें ये फेल हो जा रहे हैं बार बार। इसलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से भी जो मेरे दर्शक या आपके दर्शक मेरे शुभचिंतक, मेरे चाहने वाले सुन रहे होंगे, उनसे भी मैं अपील करता हूं कि इस बार मंदिर मस्जिद पे मत आना आप, इस बार रोजगार की बात होगी।
इस बार व्यवस्था, जो कानून व्यवस्था देश की, जो जाति पूछ के लोगों को टारगेट किया जा रहा है, उस, उसकी लड़ाई है। इस बार ये मान सम्मान की लड़ाई है, हमारी ही नहीं, आप सबके मान सम्मान की लड़ाई है, पूरे प्रदेश के छत्तीसों बिरादरी के मान सम्मान की लड़ाई है, संविधान को बचाने की लड़ाई है। इसलिए इस बार पूरे प्रदेश की जनता भी मन बना चुकी है कि हम लोग भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ फेंकेंगे।
हाँ सर, इस बार तो ये हो रहा है कि यूपी में का बा, तो नेता लोग बोल रहे हैं कि यूपी में विकास बा।
देखिए, यूपी में विकास बा तो विकास कितना हुआ है, आप अपनी, अपने जनपद को ले लीजिए कि आपके जनपद में क्या विकास हुआ है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरे जनपद का ढाई तीन लाख ब्राह्मण समाज, इनको ज्ञापन देते देते थक गया, इनसे मांग करते करते थक गया। एक परशुराम चौराहा इन्होंने पांच बार फर्जी कमिटमेंट किया और अभी तक भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के नेता एक परशुराम चौराहा नहीं बनवा पाए। और समाजवादी पार्टी ने अड़सठ फुट का फरसा लगाकर परशुराम जी के मंदिर के अनावरण में उनका, उसका पूजा करने माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आए। आप सोचिए कि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सर्व समाज को लेकर चलने का काम कर रहे हैं और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी डिस्टर्ब है। उनको जब उत्तर प्रदेश में चुनाव की घोषणा हो गई, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी गाजीपुर आए, गाजीपुर से जब वापसी वो लखनऊ जा रहे थे, दो बजे रात तक सड़कों पर जन सैलाब उमड़ा था। उस जन जन सैलाब को देख के इनकी नींद हराम हो गई। उसके कुछ दिन बाद ये देखते रहे कि इनके रैलियों में कुर्सियां खाली पड़ी हैं, नेता भगा दिए जा रहे हैं, खदेड़ दिए जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को। तो इन्हें लगा कि अब तो हम प्रचार कर नहीं पाएंगे, तो हम कुछ ऐसा सिस्टम कर दें कि कोविड को ये दिखा के उन्होंने प्रचार ही बंद कर दिया। अब ये मीडिया को मैनेज करने में लगे हुए हैं, चीज़ों को मैनेज करने में लगे हुए हैं कि हम हिंदू मुसलमान कैसे करें, हम बीस साल पहले की बात कैसे करें, हम चालीस साल पहले की कैसे बात करें। तो ये नई हवा है, नई सपा है और ये नौजवानों की सपा पूरे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व पर विश्वास रखती है, उनके नीतियों से को जन जन के बीच में पहुंचाने का काम कर रही है और समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने का काम करेगी और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को मुख्यमंत्री बनना तय है। आप ये जान लीजिए।
राजकुमार पांडे जी के साथ चुनावी समर में हम लोग यही चर्चा कर रहे थे। अभी इन्हीं के साथ मैं बैठा हूं और डंके की चोट पर इन्होंने जो कहा आज हम वो दिखाएंगे आपको। मेरे वीडियो को देखें और शेयर करें।